संजय राऊत ने शिवसेना की चल रही गतिविधियों पर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा कि मैंने अमित शाह से हुई बातचीत नहीं देखी, मुझे राज्य के विषय में कुछ भी पूछा जाए। राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में पार्टी के वर्तमान भविष्य पर चर्चा की जाएगी। शिवसेना किसी को भी महाशक्ति बनाकर हमें खत्म नहीं कर सकती। तो वहीं शिवसेना के जो लोग मुंबई छोड़कर गए हैं उन्हें निशाना बनाते हुए बोले, वह महाराष्ट्र से बाहर गए और अब दर दर भटक रहे हैं। शिवसैनिक हो तो इतने कमजोर कैसे पड़ गए? फ्लोर हाउस में समझेगा कि इसमें कितना दम है। मुंबई में वापस आने के बाद खेला हो बे, ऐसी व्यंग्यात्मक टिप्पणी भी की। तो वहीं भाजपा को निशाना बनाकर कहा कि भाजपा इस विषय में ध्यान ना दे, नहीं तो बची हुई प्रतिष्ठा भी मिट्टी में मिल जाएगी। देवेंद्र फडणवीस इस मामले से दूर रहे। मोदी की प्रतिष्ठा देश की प्रतिष्ठा है, अगर उन्हें क्लीन चिट मिलती है तो मैं उसका स्वागत करता हूं, ऐसी प्रतिक्रिया संजय राऊत ने दी है।
बात ऐसी है, मैं उस उस बारे में मुझे जानकारी नहीं है, बिना जानकारी मैं कोई बात नहीं करूंगा। हमारे लिए वो विषय इम्पोर्टेंट नहीं है। आप महाराष्ट्र के बारे में पूछिए। देखो, नेशनल एग्जीक्यूटिव राष्ट्रीय कार्यकारिणी किसी भी पार्टी के लिए बहुत मायने रखता है, महत्वपूर्ण है। आज की हमारी जो कार्यकारिणी की बैठक है और हम वहाँ जाएंगे, बैठेंगे, पूरी कार्यकारिणी वहाँ रहेगी, बहुत से निर्णय होंगे, पार्टी के वर्तमान के बारे में सोचेंगे, भविष्य के बारे में सोचेंगे, पार्टी का विस्तार के बारे में सोचेंगे, कुछ नई नियुक्तियां करेंगे। ये पार्टी बहुत बड़ी है, राज्य में और देश में इस पार्टी को बनाने में हमने खून पसीना बहाया है। बाला साहेब ठाकरे जी हो, उद्धव ठाकरे जी हो, सभी कार्यकर्ता हो, तो ये पार्टी इतनी आसानी से कोई हाईजैक नहीं कर सकता, सोच भी नहीं सकता। ये पार्टी हमारे खून से बनी हुई पार्टी है। सैकड़ों लोगों ने बलिदान दिया इस पार्टी के लिए। सिर्फ पैसा है किसी के पास और पैसे के बल पर कोई पार्टी खरीद नहीं सकता। तो राष्ट्रीय कार्यकारिणी में ये सब बातों पर चर्चा होगी, बहुत ही विधायक निर्णय होंगे। जो संकट है मौजूदा, वो उसको हम संकट नहीं मानते, वो हमारे लिए बहुत बड़ा मौका है पार्टी विस्तार का। जो भी हुआ उस बारे में ज़रूर सोचेंगे।
उन्होंने ट्वीट करके जो है गृह मंत्री और मुख्यमंत्री की तरफ से।
बात ऐसी है, देखो, आप महाराष्ट्र से बाहर है भाई, आप महाराष्ट्र में आकर ये बात कर लीजिए। किसी की सुरक्षा नहीं निकाली है, ये जिम्मेदारी हमारी नहीं है। लोगों का गुस्सा ज़रूर है, अब तक गुस्सा जो है उसका विस्फोट नहीं हुआ है, लेकिन हो सकता है। अभी मेरे पास सांगली के लोग आए हमारे, पूछना चाहते हैं मैं हम लोग क्या करें, अगर ये लोग भड़क गए तो आग लग जाएगी। मैं आपको बताना चाहता हूँ, लेकिन सबको बोला है संयम रखो। मुझे विश्वास है जब ये विधायक मुंबई में आ जाएंगे तो हमारे पाले में आ जाएंगे।